फाइन स्टूडेंट, तो आज क्लास में हम लोग तीन एडिटोरियल एज यूजुअल डिस्कस करेंगे। फर्स्ट एडिटोरियल देखो number 52, merit and idea of meritocracy in the era of artificial intelligence. अब देखो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ये एरा है, सही बात है ना, हर जगह ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस देखते हो। तो अब जो मेरिट स्टैंडर्ड है वो डिफरेंट हो गया। पहले क्या था मेरिट स्टैंडर्ड, जो बढ़िया से परफॉर्म करेगा, जो फर्स्ट सेकंड आएगा, जिसका नंबर ज़्यादा आएगा तो उसका बहुत ज़्यादा ही तारीफ होता था, उसको जॉब वो मिलता था। अब वो ज़माना नहीं है, अब वो सब चीज़ तो तुमसे बढ़िया तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कर लेगा। यदि तुम्हारे अंदर बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी है, यदि तुम बहुत ज़्यादा ही अद्भुत हो, तभी तुम सर्वाइव कर पाओगे, अन्यथा बहुत छोटा वाला जॉब ही सही है। यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक बहुत बड़ा डिवाइड लाने वाला है सोसाइटी में। जो बहुत ही तेजस्वी है, बहुत समझदार है, उसको बहुत बड़ा जॉब मिलेगा। और जो बिल्कुल पढ़ा लिखा नहीं है तो वो तुम्हारा शॉपकीपर वाला काम या फिर जो होता है निगरानी रखने वाला वो काम मिलेगा उसको, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जनरली नहीं कर सकता है। अन्यथा आपसे तेज तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आपसे ज़्यादा तेज, आपसे अच्छा कविता लिख सकता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आपसे ज़्यादा बढ़िया पेंटिंग कर सकता है। तो आप यदि क्रिएटर भी बनना चाहोगे, क्रिएटिव वर्क भी बनाना होगा, क्रिएटिव वर्क भी करना है, तो इतना बेहतरीन करना है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से भी आगे निकलना होगा। तो देख रहे हो ना कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के एरा में ना अब जो मेरिट है और मेरिटोक्रेसी है उसका डेफिनेशन ही चेंज हो जाएगा, and it is a new normal. 53 देखो स्टूडेंट, सस्टेनेबल गोल, हाँ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल SDGC बोलते हैं, जो कहा गया कि 2015 से 2030 तक 15 साल में लागू होगा, कंप्लीट होगा। मैं अभी जो रिपोर्ट आया उसे पता चलता है कि जिस हिसाब से, जिस पेस से सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल पे काम किया जा रहा है, इससे क्या है 32 साल और एक्स्ट्रा लगेगा, यानी कि 2062 तक, बासठ तक कंप्लीट होगा पूरा गोल। तो इसका मतलब प्रोग्रेस बहुत कम है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल बहुत प्रोग्रेस कम है ना स्टूडेंट। तो ये एक प्रॉब्लम देखेंगे, इसमें समझने का प्रयास करेंगे। एंड 54 देखो, जाने हो नहीं इजरा-, इजराइल और गाजा में क्या हो रहा है, तो इसलिए इंटरिम ऑर्डर्स, इंटरिम ऑर्डर्स आया है तुम्हारा आईसीजे की तरफ से कि इजराइल ये सब मत करो, क्योंकि तुम जो भी कर रहे हो इसमें जीनोसाइड कन्वेंशन, तुम जीनोसाइड कन्वेंशन फॉलो होता है उस पर, यानी कि जो भी आप काम कर रहे हो आप गलत कर रहे हो, आप एक पूरी तरीके से एक कौम को आप जेनोसाइड करने का प्रयास कर रहे हो। फलस्तीन लोग 25,000 लोग मर चुके हैं, जो स-, हाँ उस समय 24,000 बोले थे, तो 1,000 और ऐड कर लो, लगभग 25,000 लोग मर चुके हैं फलस्तीन सब। और जो तुम्हारा इंटेंट है वो पूरा जेनोसाइड वाला इंटेंट है, इसलिए अब ये क्या कर रहे हैं, अब एक इंटरिम मेजर्स दे रहे हैं, इंटरिम सजेशन दे रहे हैं कि इसराइल ये सब मत करो। तो देखते हैं इसराइल कितना मानता है इस चीज़ को। समझ गए स्टूडेंट? तो स्टार्ट करते हैं। देखो 52, Merit and the idea of meritocracy in the era of artificial intelligence, GS paper 3 science and technology, awareness in the fields of IT, space, computer, robotics, nanotechnology, biotechnology and issues relating to intellectual property rights. ये आया था नाइनटीन फरवरी को, मतलब हाल फिलहाल का है ये, है ना, बहुत ही लेटेस्ट है ये। और हिंदू में ही आया था स्टूडेंट, जो हिंदू पेपर पढ़ते हो उसी में आया था। कई विद्यार्थी लोग तो पढ़े भी हो गए, तो समझने का प्रयास करो। यहाँ पे क्या समझते हो मेरिटोक्रेसी से? सिंपल बात है, देखो आज ही हम लोग चर्चा कर रहे थे कि बच्चे लोग पिछले बार जो एग्जाम तुम लोग दिए हो कितना नंबर बढ़िया आया, और उसी के हिसाब से हम तारीफ कर रहे थे, करेक्ट। मगर अब ये तारीफ दूसरा हो जाएगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के टाइप में। तो देखो यहाँ पे क्या बोला गया है कि जो मेरिटोक्रेसी का जो मीनिंग है, जहाँ पे हम इंडिविजुअल्स को रिवार्ड देते हैं उसके एबिलिटीज़ के लिए, उसके अचीवमेंट्स के लिए, है ना, वर्क के लिए, rather than their social status और बैकग्राउंड। बैकग्राउंड को देखते हुए नहीं, उसके एबिलिटी को देखते हुए। सही बात है ना। अब तुम किसी भी जात से आते हो, किसी भी संप्रदाय से आते हो, उसे क्या लेना देना है। ये तुम अच्छा काम कर रहे हो, तुम कुछ अच्छा अचीव कर रहे हो, तुम्हारे पास अच्छा एबिलिटी है, तो अब तुमको रिवार्ड मिलेगा। यूपीएससी में भी यही होता है, जो सर्वश्रेष्ठ विद्यार्थी है, चाहे किसी भी कास्ट से हो, किसी भी संप्रदाय से हो। तो अभी तक तो मेरिटोक्रेसी का डेफिनेशन तो यही है, अभी भी चल रहा है, यही चीज़ है डोमिनेंट। हाँ, मगर जो योंग एक ब्रिटिश सोशोलॉजिस्ट है, वो क्या कहते हैं कि 2034 तक एक ऐसा सोसाइटी बन जाएगा स्टूडेंट, जहाँ पे, जहाँ पे सोशल क्लास और मोबिलिटी पूरी तरीके से डिफाइन होगा इंटेलिजेंस। बात समझे? And standard testing and educational achievements, ये बात तो हम जानते हैं। Some argue that meritocracy fosters a sense of entitlement among the successful and resentment among those left behind. अब देखो, अब देखो इसको समझना है, थर्ड पॉइंट को, फोर्थ पॉइंट को समझना है तो प्लीज समझो कि देखो बच्चे लोग, अभी क्या है कि लगभग 12 लाख लोग देते हैं यूपीएससी एग्जाम और 10 से 12 लाख देते हैं, उसमें से 5 लाख एग्जाम देने जाते हैं, 6-7 लाख तो एग्जाम देने ही नहीं जाते हैं। तो 5 लाख विद्यार्थी एग्जाम दिए, अब 5 लाख में 10,000 आदमी सेलेक्ट हुआ। इस बार भी देखो, सॉरी 1000 विद्यार्थी सेलेक्ट हुआ, इस बार भी 1000 के आसपास ही सीट है। तो जो बाकी जो बच्चा बच्चा 4,90,000 या उससे भी ज़्यादा 99,000 टाइप का, उसका क्या होगा, वो तो हताश हो जाएगा। यानी कि 12 लाख में 5 लाख तो दिया एग्जाम देने, उसमें 1000 आदमी सेलेक्ट हुआ, बाकी लोग के लिए तो निराशा। तो वही बोला है कि मेरिटोक्रेसी मतलब क्या है कि तुम्हारा कि बहुत सारे लोग जो सक्सेसफुल हो गए वो बहुत खुश रहेंगे, और जो सक्सेसफुल नहीं रहे वो बहुत उदास रहेंगे। यही होता है कंपटीशन के दौर में, तो कुछ ज़्यादा ही होता है। तो वही meritocracy marks deeper power dynamics है, इसलिए मेरिटोक्रेसी की वजह से इनइक्वलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ता है, समझे। And in can it can perpetuate social hierarchy by legitimate status of elite under guise of fairness and neutrality, some argued. तो इससे क्या है कि इनइक्वलिटी आता है सोसाइटी में। तो एक जगह कोई जो अच्छे लोग हैं जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं वो आगे निकलते चला जाएगा, और जो नहीं कर पा रहे उस लेवल पे वो पीछे चला जाएगा। तो एक सोसाइटी डिवाइड हो रहा है।
मगर तब क्या, जब चैट जीपीटी आपसे बेहतर एग्जाम दे दे तब आपसे बेहतर है वो। अभी तो चलो चैट जीपीटी उतना तक नहीं पहुँचा है कि सिविल सर्विस का एग्जाम क्रैक कर ले वो, वह आने वाले समय में क्रैक कर लेगा, वो आराम से कर लेगा। तब क्या होगा फिर इंसान का? या चलो ये तो सिविल सर्विस का बात है, ऐसा जो क्रिएटिव वर्क जो आदमी ही कर सकता है उससे बढ़िया यदि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कर ले तब क्या होगा आदमी का? तब ये जो डेफिनेशन है मेरिटोक्रेसी का वो पूरा बदल जाएगा ना। अभी जो आप बेहतर करते हो तो आपको बहुत रिवार्ड्स मिलता है, बहुत दुनिया भर का चीज़ मिलता है, आपका प्रशंसा होता है। बात समझे? तो देखो यहीं पे बात है, यहीं से शुरू होगा हम लोग का रियल टॉपिक। तो how does the artificial intelligence reshape merit and the idea of meritocracy, यानी द अभी तक जो हम मेरिटोक्रेसी का जो आइडिया लेके चल रहे हैं उसको कैसे परिवर्तित करेगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कैसे इसको चेंज करेगा? तो पहला देखो क्वेश्चन ये है कि artificial intelligence question the basis of human merit. सबसे पहला जो सवाल जो पूछता है आर्टिफिशियल कि आदमी को कितना बूझने आता है, आदमी ज़रा समझदार तो हम हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहता है कि तुमसे ज़रा समझदार तो हम हैं, तुमको याद करने में बहुत टाइम लगेगा, हम एक ही बार में तुमको प्रोड्यूस कर देंगे रिजल्ट। समझे? तो वही बोला है कि एआई क्वेश्चंस पूछेगा ह्यूमन मेरिट को, बात समझे? और उसके बाद जो एबिलिटी है एआई का वो तो आराम से सरपास कर देगा ह्यूमन के कंपेयर में। नंबर वन, ये ज़्यादा बेटर काम कर पाएगा, जो भी टास्क वगैरह हो ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर पाएगा, समझे? और तब जो ट्रेडिशनल जो तरीका है कि ये आदमी बहुत अच्छा परफॉर्म कर लेता है, ये आदमी बहुत अच्छा काम कर लेता है, अरे भाई तुमसे अच्छा तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम कर लेता है, तुम्हारा मेरिट तो धरा का धरा रह जाएगा फिर। जैसे कोई पेंटर है, कोई पेंटर क्यों बनता है बाकी लोग से? क्योंकि वो अच्छा पेंटिंग करता है। अब पेंटर से बढ़िया पेंटिंग तुम्हारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करने लगा तो काहे का पेंटर को रिवॉर्ड मिलने वाला है, पैसा रुपया सब खत्म। तो यानी कि पहला का जो पहले वाला जो व्यवस्था था ये मेरिटोक्रेसी का, वो पूरा टूट जाएगा, क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ज़्यादा टैलेंटेड है as compare to human being. समझ में आया ना स्टूडेंट? वही बोल रहा है, देखो सेकंड लाइन में लास्ट में लिखा गया है the traditional matrix of merit become less relevant. समझ गए ना, इसका मतलब वही है। हाँ, ओपन सोरा देखो उसने क्या ओपन एआई सोरा क्या बोला है कि yes creativity is not exclusive human trait anymore. बताओ, अब ऐसा नहीं कि खाली क्रिएटिविटी आदमी ही कर सकता, आदमी ज़्यादा क्रिएटिव तो आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया। देखते हो रील में आता है ना कि अरिजीत सिंह इस गाना गाएगा तो कैसे गाएगा, और फिर थोड़ी देर में खली का आवाज़ आ जाता है, फिर थोड़ी देर में बाबर आजम का आवाज़ आ जाता है, फिर थोड़ी देर में विराट कोहली का आवाज़ आ जाता है, फिर थोड़ी देर में खली का भी आवाज़ आ जाता है। तो मतलब अनबिलीवेबल, लास्ट में मोदी जी का चलेगा आवाज़। <laughs> मोदी जी के नाम पे आर्टिफिशियल नहीं, कितना गाना बजाया गया अभी, कितना वायरल भी हुआ वो सब। तो मोदी जी भी उतना अच्छा नहीं गा पाएँगे जितना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उनका कॉपी करके गा लेता है, और सुनने में भी अच्छा लगता है। <laughs> तो क्रिएटिव वर्क तो बाबू दबा के कर रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सब। हाँ, अरिजीत सिंह का अभी रिसेंट में इंटरव्यू हुआ था, तो उसमें अरिजीत सिंह, देखो सही बात है, क्रिएटिव आदमी क्रिएटिव ही रहता है। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो बर्बाद कर देगा। अरिजीत सिंह का स्टैंड दूसरा है। अरिजीत सिंह कहते हैं बर्बाद नहीं करेगा, जो हमें बहुत मेहनत लगता है वो टेक्सचर ढूँढने में, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से तुरंत पहले ही पता चल जाएगा कि किस तरह का हमको गाना है। तब तो इसका मतलब ये आपको और क्रिएटिव बना सकता है, बात समझे, ये आपको और बेटर क्रिएटिव बना सकता है। यदि क्रिएटिव नहीं बनोगे तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो क्रिएटिव है ही, वो आपको सरपास कर देगा। हाँ देखना, अरिजीत सिंह का एक बहुत बड़ा इंटरव्यू आया, एक घंटा प्लस का है, उसमें बहुत कुछ कहा है उन्होंने। नंबर टू देखो, human capabilities are enhance with the tools. सही बात है ना। अब देखो, जो आदमी डंप है, जिसको नंबर जीरो आता है, वो भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करके तुमसे ज़्यादा तेज बन सकता है। कि कोई भी चीज़ को प्रोड्यूस करना है, कोई भी चीज़ को रिजल्ट देना है, तो जो आदमी के पास दिमाग नहीं है बट उस आदमी को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज़ करना आता है, तो तुमसे बेटर प्रोड्यूस कर लेगा। तो देखो वही बोल रहा है कि इंडिविजुअल जिसको एआई टूल्स मिले तो उसको सिग्निफिकेंट एडवांटेज है, पर्सनल एबिलिटी की वजह से नहीं, कैसे वो एआई टूल्स को यूज़ कर पाता है उसके वजह से। तुम्हारे पास बहुत अच्छा ब्रेन है, तुम बहुत क्रिएटिव हो, और एक जो अगला वाला आदमी है उसके पास उतना खूबसूरत ब्रेन नहीं है, क्रिएटिव ब्रेन नहीं है, मगर उसको पता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कैसे यूज़ किया जाता है, तो तुमसे बेहतर रिजल्ट दे देगा वो। तो देख रहे हो ना, तो इससे क्या मेरिटोक्रेसी, जो मेरिट वाला जो ट्रेडिशनल जो मैट्रिक था वो फेल कर रहा है ना यहाँ पे। आगे देखो नंबर थ्री देखो, कैन एग्जर्बेट बायसेस। देखो इससे बायसेस होगा। बायसेस क्या, हम जानते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पूरा डेटा से भरा रहता है। हम जानते हैं कि डेटा भी तो बहुत ज़्यादा निगेटिव होता है। अब डेटा पहले से ही इतना फीड कर दिया उसमें, उसमें हम बोल दिए कि अगली पीपल, देखो एक बार विवाद हो गया था, दो तीन साल पहले की बात है, कोविड के टाइम में। अब अगली पीपल के नाम पे अफ्रीकन पीपल दिखा दिया गया, तो अगली पीपल के नाम पे अफ्रीकन पीपल दिखा दिया गया है, तो जिसके लेके बहुत प्रोटेस्ट हो गया। इनफैक्ट हमारे एक इंडियन ने ही केस जाकर कर दिया कि अगली पीपल में काहे केवल ब्लैक पीपल, अफ्रीकन पीपल का फोटो आएगा। और ये बहुत बड़ा चोट है किसी भी लोग के ऊपर, है ना स्टूडेंट। वहाँ देखो बायस्ड हुआ कि नहीं हुआ। तो डेटा जो हम फीड कर रहे हैं वो डेटा कितना इंपॉर्टेंट है। तो इस हिसाब से देखो कई बार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कई आदमी को रोक भी लेगा और कई आदमी जो दोषी है उसको आगे भी बढ़ने दे देगा वो। तो बायस होगा जी, बायस होता है, होता है कि नहीं होता है। Data can be biased also, क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या चीज़ से काम करता है, डेटा से। और डेटा में कितना बायसनेस हो सकता है। जैसे देखो अभी यूएसए में, यूएसए में देखो जो भी वहाँ का लॉ है पूरी तरीके से बायस्ड है लॉ, या फिर जो लॉ को इन्फोर्स करते हैं एजेंसी सब, पुलिस सब, पुलिस सब तो देखना नहीं जाता ब्लैक पीपल को वहाँ पे, रेसिज्म बहुत ज़्यादा है कि नहीं है। अब यदि वो पुलिस सब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज़ करे तो कितना गंदा गंदा डेटा भर देगा उसके अंदर कि ब्लैक पीपल को देखो तो मारो उसको, सिग्नल दो कि ये बदमाश लोग सब है।
तो वही बोल रहा है कि ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ये बायसेस को भी बढ़ाएगा स्टूडेंट, समझे? यही बोला गया है कि बायसेस, और इससे बहुत दिक्कत होगा। और जो मार्जिनाइज्ड, पहले से ही मार्ज सोसाइटी में जो मार्जिनाइज्ड लोग हैं वो और मार्जिनलाइज्ड हो जाएँगे। समझ में आ गया ना? चौथा नंबर देखो, इससे सोशो इकोनॉमिक डिस्पैरिटी भी होगा। आप कैसे सोशो इकोनॉमिक डिस्पैरिटी होगा? तो देखो अभी जो जस्ट एक रिसेंट पेपर छपा हुआ था नेचर में, नेचर जानते हो ना, नेचर बहुत ही प्रतिष्ठित जर्नल है ये, इसमें छपा हुआ था। इसमें क्या पता चला कि जो एआई टूल है ना, वो पैनक्रेटिक कैंसर को एक पेशेंट के अंदर तीन साल पहले ही भाप लिया। जो रेडियोलॉजिस्ट जो जाएगा बाद में, मतलब जो डॉक्टर है, डॉक्टर बताया कि अब कैंसर होने वाला, उससे पहले तीन साल पहले ही एआई टूल्स ने बता दिया कि भाई तुमको कैंसर हो सकता है। कौन सा बेटर है? एआई टूल्स तीन साल पहले बता दिया, इसका मतलब कितना जान बच जाएगा ना उसका। तो, तो इंसान से यानी कि ह्यूमन डॉक्टर से कितना आगे निकल गया वो, नंबर वन। दूसरी बात ये देखो, capability such as this can be led to the display. अब देखो इतना जब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक्यूरेट हो सकता है तो जो बड़े बड़े जॉब है वो खा जाएगा ना, पकड़ के खत्म कर देगा जी। इसका मतलब एआई बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा इनफैक्ट हाई वे जॉब्स के ऊपर भी। अब हाई वे जॉब मतलब डॉक्टर का जॉब बहुत बड़ा जॉब होता है, साइंटिस्ट का जॉब बहुत बड़ा जॉब होता है, है ना, बहुत सम्मानित जॉब भी होता है, इस जॉब को भी खा जाएगा वो। इसका मतलब कैसे लोग बचेंगे? यानी कि दूसरे पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो वही वर्कफोर्स जो कि हाई स्किल्ड है, हाई वे जॉब्स है, जहां पे लोगों को बहुत जल्दी प्रॉब्लम सॉल्व आता है, बहुत क्रिएटिविटी है, वही सर्वाइव कर पाएगा, ऐसे ही लोग सर्वाइव कर पाएगा। या फिर दूसरा एंड क्या है, जो लो वेज जॉब्स है, जैसे गरीब लोग हैं, फार्मर सब हो गए, जैसे तुम्हारा जो प्यू, प्यून सब होते हैं, या फिर जो, जो गार्ड वगैरह सब हो रहे हैं, गार्ड एटीएम का गार्ड हो गया, वो सभी सर्वाइव कर पाएंगे, समझे, क्योंकि एआई उसका काम नहीं कर पाएगा, स्पेशली नीचे वाला जो लोग सब उसका काम नहीं कर पाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एआई यदि पूरी तरीके से इंप्लीमेंट हो जाए सोसाइटी में तो ये पूरी तरीके से सोशो इकोनॉमिक डिस्पैरिटी ला देगा। आ रहा है समझ में स्टूडेंट? तो देख रहे हो ना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किस तरह आदमी को असर कर सकता है, सोसाइटी को असर कर लेता है ये। आगे देखो, black box nature of many AI system. अब क्या होता है ब्लैक बॉक्स? अब ब्लैक बॉक्स का मतलब होता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर कितना डेटा है, कहां से डेटा आया है, कॉमन आदमी कुछ पता ही नहीं है। जैसे तुम लोग गूगल अभी ओपन करते हो या चैट जीपीटी ओपन करते हो, तुमको पता है वो डेटा कहां कहां से लिया है? You are unaware, आप अनअवेयर हो। और हो सकता है कि बायस वाला जगह से लिया हो, तब तो हो जाएगा फिर।
तो ये पूरी तरीके से जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो सिस्टम है ब्लैक बॉक्स वाला, ये खराब चीज़ है, समझे, ये बहुत ही खराब चीज़ है, इससे निगेटिविटी आएगा। हाँ, इसे, इससे पता नहीं चल पाएगा आपको कि कहाँ से आ रहा है, इससे बायसनेस बहुत ज़्यादा होगा। ठीक से पढ़ोगे तो वही सब समझ में आएगा। देखो, opaque nature of many AI algorithms coupled with the concentration of power in a few tech giant. दिखाओ, और दुनिया में कितना कम है, हाँ दुनिया में गूगल है, गूगल टाइप का कितना कम है बताओ, है ना। माइक्रोसॉफ्ट है तुम्हारा, 10-15 आदमी पूरा दुनिया का, 10-15 कंपनी कह सकते हो, वो उतना भी नहीं, 10 कंपनी या 5 से लेकर 10 कंपनी पूरा दुनिया को रन कर रहा है। सब ये मेजर टेक सब है। और ये कहाँ से डेटा फिट कर रहा है, किस तरह का डेटा डाल रहा है, किसी को नहीं पता है, समझे ना। तो अकाउंटेबिलिटी को लेके बहुत बड़ा चैलेंज। अब मेरिटोक्रेटिक सोसाइटी में देखो, इंडिविजुअल मस्ट अंडरस्टैंड, इंडिविजुअल को पता होना चाहिए ना। जैसे देखो सिविल सर्विस में इंडिविजुअल जब आईएएस बनता है उसको पता है कि हमने तीनों प्रोसेस बहुत अच्छा किया, हमने प्रीलिम्स भी बहुत अच्छा किया, हमने मेंस भी बहुत अच्छा किया और हम इंटरव्यू भी बहुत अच्छा किया, इसलिए हम सेलेक्ट हो गए। इसमें तुमको पता ही नहीं चलेगा डेटा कहाँ से आ रहा है, कहाँ से फिट हो रहा है, कौन आदमी कहाँ आगे निकल जा रहा है, कौन आदमी पीछे चला जा रहा है। तुमको लगता है कि गूगल अपने, अपने ऐसा कंपनी को आगे बढ़ने देगा? कभी नहीं बढ़ने देगा वो। जैसे चैट जीपीटी लेके आया, वो भी अपना लेके आ रहा है, है ना, काउंटर लेके आ रहा है कि नहीं लेके आ रहा है, बताओ ना। तो इसलिए ये जो जैसे कि मेरिटोक्रेटिक सोसाइटी में हमें पता होता है कि हमारा क्या एफर्ट रिवार्ड किया जाएगा, मैं इसमें आपको कुछ पता नहीं है। तो यही जो ब्लैक बॉक्स नेचर है आई सिस्टम का, ये क्राइटेरिया को बंद करके रख देता है, पता ही नहीं रहता है कौन सा क्राइटेरिया को वो किया जाएगा, अप्रिशिएट किया जाएगा। तो ये भी बहुत बड़ा चैलेंज है सोसाइटी के लिए। यानी कि किसी के पास बहुत ज़्यादा डेटा है, वो आदमी आगे निकल जाएगा आपसे। कोई डेटा का चोरी करता है जबकि नेगेटिव चीज़ है, वो आगे निकल जाएगा। देखो ना, गूगल के ऊपर आरोप लगता है कि नहीं लगता है? हर समय यूरोपियन यूनियन उससे सवाल पूछता है, हर समय तुम्हारा लॉ सूट फाइल होता है यूनाइटेड स्टेट्स में। आगे देखो टेक जाइंट्स, वही उसी का एक्सटेंशन है। टेक जाइंट देखो, उसको तो एक अलग ही एडवांटेज है। अभी हम लोग गूगल ब्राउजर में जाते हैं, दुनिया भर का चीज़ टाइप करते हैं, वहाँ पे हमारा ईमेल भी अटैच रहता है, उसमें से कितना डेटा लेता होगा वो हमसे। हमें यदि कुछ अमेजन से पसंद है तो हम कुछ, कुछ ऑर्डर करते हैं तो दूसरा मैसेज आता है कि सर ये भी कर लीजिए, अभी भी डिस्काउंट में चल रहा है। तो, तो यानी कि ये जो टेक जाइंट्स है, आदमी लोग का डेटा ले ले के ले ले के बहुत बड़ा बन गया है, इसको बहुत फायदा हो रहा है। एआई मॉडल दुनिया भर का चीज़ चला सकता है, क्योंकि एआई मॉडल्स को चलने के लिए जरूरी है कि डेटा उसमें होना। अब गूगल में बताओ क्या डेटा नहीं होगा, जरा बताना हमको, है ना। तो इसलिए टेक जाइंट को एक अलग ही एडवांटेज है स्टूडेंट, समझे। तो डेटा हेजेमोनी है यहाँ पे। तो फाइनल शब्द क्या है? फाइनल शब्द ये है कि जब मेरिटोक्रेसी को हम रिकैलिब्रेट कर रहे हैं, उसका डेफिनेशन को चेंज कर रहे हैं एआई पर्सपेक्टिव से, तो यहाँ पे हमें बहुत ही अच्छे से समझना होगा कि technology and society structure we have to balance.
सोसाइटी का स्ट्रक्चर और टेक्नोलॉजी का जो इंटरवेंशन है उसको बैलेंस करके चलना पड़ेगा, समझे। एट द सेम टाइम हमें it calls for a deliberate rethinking, यानी कि अब हमें सोचने पे मजबूर कर रहा है कि कैसे हमें, हमें, हमें कैसे काम करना चाहिए, हमारा वर्क कैसा क्रिएटिव होना चाहिए। तो A I tools can both augment, I A I tools क्या कर सकता है, ह्यूमन कैपेबिलिटी को बढ़ा भी सकता है, सही बात है ना। At the same time inequality भी सोसाइटी में ला सकता है। तो हमें इसलिए कहते हैं ना कि पूरा वर्ल्ड लेवल पे इसके लिए एक स्टैंडर्ड होना चाहिए, अदरवाइज फिर बायसनेस बहुत ज़्यादा आ जाएगा। और बात हुआ ही था, देखो मोदी जी भी मीटिंग करवाए थे ना उसके लिए, हाँ, इंडिया में भी मीटिंग हुआ था ना, बड़े बड़े जाइंट लोग आए थे ना, सीईओ सब। तो बिल्कुल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अब पहले दो साल तीन साल पहले ये पेपर में पढ़ाया जाता था केवल, और अभी देखो हमारे बीच में सर्वाइव कर रहा है। समझ गए स्टूडेंट? चलो आगे देखते हैं। 53 देख लो, GS paper trees, ecology and environment, conservation, environmental pollution and degradation, environment impact assessment. ये तुम्हारा आया था बिजनेस स्टैंडर्ड पेपर में नाइनटीन फरवरी को। तो देखो क्या है मामला। अब यहाँ पे देखो, जैसे कि हम लोग शुरू में ही बात कर चुके हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, इससे पहले मिलेनियल गोल्स था जो कि 2015 में खत्म हो गया। और 2015 से लेकर 2030 तक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का कॉन्सेप्ट आया कि बाय 2030 आपको कंप्लीट करना है। मोटा मोटी कितना गोल है इसमें, 17 गोल है, और 17 गोल को डिवाइड करके बहुत सारा टारगेट है ना। तो अभी देखो जो रिपोर्ट आया, not a single SDG is on track to be achieved by 2030 deadline. एक भी गोल बाबू अच्छे से कंप्लीट नहीं होने वाला है 2030 तक। बहुत बड़ी बात है ना, ये 17 गोल में एक भी कोई गोल कंप्लीट नहीं होने वाला है 2030 तक। और ये यहाँ पे जो रिपोर्ट आया, पहले तो मैं बताता हूँ रिपोर्ट, ये कौन सा रिपोर्ट है, यूएन एस्कैप। यूएन एस्कैप का मतलब क्या है, United Nations Economic and Social Commission for Asia and Pacific, ठीक है। तो यानी कि एशिया और पैसिफिक से रिलेटेड है कि यहाँ पे ये 17 डेवलपमेंट गोल कहाँ तक प्रोग्रेस किया है। और एशिया और पैसिफिक का बात आएगा तो हिंदुस्तान का भी बात आएगा ना स्टूडेंट, साउथ ईस्ट एशिया का भी बात आएगा ना, चाइना का भी बात आएगा, रशिया का भी बात आएगा, बहुत सारा कंट्री का बात आएगा यहाँ पे। तो इसने रिलीज किया और जो रिलीज है उसी का नाम है तुम्हारा sustainable development goal progress report, Asia और पैसिफिक रीजन के लिए। तो क्या बोला गया इस रिपोर्ट में, इसमें बोला गया कि 32 साल और लगेंगे, यानी कि जो 2030 तक जो गोल अचीव करना चाहिए था सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, वो 2062 अचीव होगा। समझ रहे हो ना, दो हज़ार बासठ तक वो अचीव होगा। जिस हिसाब से जिस पेस से अभी चल रहा है काम, उस हिसाब को देखते हुए difference across segment of population, देखो हर जगह अलग अलग है, पॉपुलेशन अलग है, जेंडर, रिलीजन, एजुकेशन लेवल और भी बहुत सारा डेमोग्राफिक, तुम्हारा डेमोग्राफिक फैक्टर्स सब, तो सभी पूरा कंट्री को देखा जाए तो ये अचीव करने में अब अभी और लगेगा, स्पेशली एशिया और पैसिफिक का बोला गया है। तो यहाँ पे देख लो स्टूडेंट, थोड़ा सा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के बारे में जान लेते ये है क्या। 2015 में 193 मेंबर कंट्री यूनाइटेड नेशंस का सभी एक साथ आए और बोले कि 2030 तक हम अचीव करेंगे। उसी को हम बोलते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल कितना है तुम्हारा? 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट, 17 सस्टेनेबल गोल्स है। और उसी को डिवाइड करके कितना बताए? 169 टारगेट, यानी कि 17 गोल में कितना टारगेट है? 169 टारगेट है। हाँ, उसको जूम करके देख रहे हैं हम लोग, इसके अंदर 169 टारगेट है। अब प्लान क्या था? पीपल, प्लानेट एंड प्रॉस्पेरिटी, आदमी का भलाई, प्लानेट का भलाई और समृद्धि हो। समृद्धि आदमी का भी हो, नेचर का भी हो, है ना। सस्टेनेबल का मतलब ये होता है कि अच्छा रहना, बिना इन्वायरमेंट को हार्म किए हुए आगे बढ़ना, जनरेशन का नीड्स देखना। तो इसमें क्या बोला गया देखो, the resolution specify mechanism for the monitoring, review and reporting of progress as a measure of accountability toward the people. तो ये जो रेजोल्यूशन दिया गया कि आपको इतना इतना तक पूरा करना है, ये इससे बताता है कि एक कंट्री कितना अपने पीपल के लिए, अपने नेचर के लिए कितना वो तुम्हारा रिस्पॉन्सिबल है और हमें देना पड़ता है। देखो इसमें लिखा गया कि हर मेंबर स्टेट्स को वॉलेंट्री नेशनल रिव्यू VNR देना पड़ता है। किसको? United Nations high level political forum को देना पड़ता है। ये सब इंपॉर्टेंट संस्था है बच्चे लोग, लिखते रहो इसको बैठ के। United Nations high level political forum को देना पड़ता है, हर एक स्टेट देता है, जितने भी 193 मेंबर स्टेट है ना, सब रिपोर्ट भेजता है। जो रिपोर्ट भेज रहा है उसी को हम क्या बोल रहे हैं? वॉलेंट्री नेशनल रिव्यू। वॉलेंट्री मतलब क्या? वो कंट्री अपने हिसाब से सोच रहा है, कोई लीगल बाइंडिंग नहीं है जी। आपको जितना करना करना करो। एनडीसी जानते हो, नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन, यूएनएफसीसी के अंदर है कि नहीं है, फ्रेमवर्क के अंदर, लाइक उसी तरह है। तो इसमें देखो क्या बोला गया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का जो ये जो एम है वो क्या एम है तुम्हारा, कि पीपल को पॉवर्टी से निकालना plus social and environmental sustainability होना चाहिए। बात समझे ना? तो पीपल को गरीबी से निकालना, देखो इस, इस केस में गरीबी निकालने का बात आएगा तो इंडिया इसमें बहुत बेहतरीन है ना। 9 साल में हम लगभग 25 करोड़ आदमी को बाहर निकाला ना जी। इन्वायरमेंट के लिए भी हमने बहुत बेहतर काम किया है, तो बहुत सारे पैरामीटर में इंडिया बहुत ही अच्छा है। आगे देखो स्टूडेंट, तो थोड़ा सा ब्रीफ जान लेते हैं वॉलेंट्री नेशनल रिव्यू के बारे में, जो हर साल देना पड़ता है, है ना। यूनाइटेड नेशंस के जो हाई लेवल वाला बताया ना student, United Nations high level political forum को देना पड़ता है। देखो हाई लेवल पॉलिटिकल फोरम जिसमें पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव होता है, हर एक जुलाई को हर एक साल बातचीत होता है, समझा। और वी एन आर जो अलग अलग भेजते हैं वॉलेंट्री, वो जो रिव्यू भेज रहे हैं वो देखा जाता है, चेक किया जाता है हर जुलाई को। और ये सब तुम्हारा कंट्री ड्रिवन रिव्यूज है, अपने ही हिसाब से कि हम इतना किए, हम कोई कंपलसरी नहीं है, बस हम प्रण ले रहे हैं कि हम अच्छा करेंगे, सब वॉलेंट्री, इसलिए लिखा गया सब वॉलेंट्री है, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। जहाँ तक सवाल है भारत में, देखो भारत में ये वी एन आर कौन तैयार करता है? तो NITI Aayog plus research and system for developing countries एक थिंक टैंक है जो कि हमारा एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री से जुड़ा हुआ है, तो वो भी रहता है वहाँ पे। एम ओ एस ए पी भी इंगेज है इसमें। बहुत सारे तुम्हारे सिविल सोसाइटी को भी बुलाया जाता है, प्रेशर ग्रुप को बुलाया जाता है, बहुत सारे स्टेक होल्डर होते हैं नेशनल और स्टेट लेवल में, सब लोग आके काम करते हैं इस पर। आ रहा है समझ में ना? और तब जाके तुम्हारा ये वॉलेंट्री नेशनल रिव्यू बनता है, तब फिर सबमिट किया जाता है तुम्हारा यूनाइटेड नेशंस हाई लेवल जो है फोरम में, पॉलिटिकल फोरम में। अब थोड़ा देखते हैं कि एशिया पैसिफिक रीजन में कौन सा कौन सा चीज़ ज़्यादा अचीव हुआ है या कौन सा कौन सा चीज़ अचीव नहीं हुआ है। We know that ना कि सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं। इसमें देखो इस रीजन में, यानी कि एशिया और एशिया पैसिफिक में बात कर रहा हूँ मैं, हाँ पैसिफिक बोलो या एशिया बोलो या एशिया पैसिफिक एक साथ बोलो, एक, एक ही बात है। तो एशिया पैसिफिक रीजन में कौन सा कौन सा चीज़ अचीव हुआ है, तो यहाँ पे देखो मैक्सिमम प्रोग्रेस, जो सबसे ज़्यादा जो प्रोग्रेस हुआ है सत्रह डेवलपमेंट गोल में, सेवनटीन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में, उसमें गोल नंबर वन और गोल नंबर नाइन बहुत ज़्यादा अचीव हुआ है। तो गोल नंबर वन क्या है? पॉवर्टी से रिलेटेड, नो पॉवर्टी, दो हज़ार तीस तक नो पॉवर्टी होना चाहिए, इसमें बहुत ज़्यादा अचीव किया है नंबर वन में। नंबर नाइन क्या है बच्चे लोग? सस्टेनेबल इंडस्ट्री, इनोवेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर। देखो अभी इंडिया का मैं बात कर लूँ तो इंडिया देख, देख रहे हो रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ मूव कर रहा है। हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी देखो, इसी बार देखो दो हज़ार चौबीस और पच्चीस के लिए देख रहे हो ना कितना बढ़ा के दिए हम पैसा इंफ्रास्ट्रक्चर में भी, याद है ना तुम लोग को? तो बहुत बेहतर काम हुआ है इंडिया का, इंडिया के दृष्टिकोण से भी देखो तो बहुत अच्छा काम हुआ है। तो वन और नाइन में पूरा एशिया पैसिफिक ने काम किया है। नो पॉवर्टी प्लस इंफ्रास्ट्रक्चर, हाँ सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर कह सकते हो, innovation and technology. At the same time हाँ बहुत सारा ऐसा चीज़ है जहाँ पे ये पूरा एशिया पछड़ रहा है। एग्जाम्पल देखो गोल नंबर थर्टीन, यहाँ पे बात था क्लाइमेट एक्शन से लड़ना, तो ये अभी भी बहुत पीछे है। एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हो ही रहा है एशिया में, नहीं हो रहा है क्या? बहुत देखते हो अचानक तूफान आ जा रहा है, अचानक ड्रॉट आ जा रहा है, है ना। इस बार मानसून में भी देखते हो कितना इरेटिक रेनफॉल हुआ है, कहीं पे बहुत ज़्यादा वर्षा हुआ, कहीं पे हुआ ही नहीं। तो, तो एशिया पैसिफिक में आपको दिखे गोल नंबर थर्टीन जो है, थर्टीन क्या था? क्लाइमेट चेंज से लड़ने का जो बात था। हाँ, तो देखो इसमें हम बहुत मेजर विक्टिम है क्लाइमेट चेंज का एशिया। तो देखोगे वन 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 टारगेट्स में अभी तक पूरा देखा जाए तो वन सिक्सटी नाइन टोटल था ना, इसमें बोला है कि यदि आप वन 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 मेजर टारगेट में देखोगे तो केवल ग्यारह प्रतिशत ही जो चीज़ है वो दो हज़ार तीस तक कंप्लीट हो सकता है। यानी कि वन सिक्सटी नाइन से निकाल के हम वन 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 कर रहे हैं, एक सौ ग्यारह टारगेट में मात्र ग्यारह प्रतिशत ही हम दो हज़ार तीस तक अचीव करेंगे। कंप्लीट अचीव करने में एशिया और पैसिफिक को कितना लगेगा? Two zero six to.
समझे? तो यहाँ पे देखो डिस्पाइट, हाँ चलो ठीक है, मानते हैं कि क्लाइमेट में दिक्कत है, मानते हैं कि पूरा सस्टेनेबल डेवलपमेंट 169 टारगेट को ही पूरा कंप्लीट करने में 2062 लगेगा, परंतु बहुत सारा बहुत अच्छा भी एफर्ट हुआ है अभी तक। कहाँ कहाँ एफर्ट हुआ, जैसे वियतनाम का देखो, वियतनाम ने बहुत ही अच्छा टेक्निकल और वोकेशनल एजुकेशन पे काम किया, और देखो डिजिटल एम्पावरमेंट किया है माइग्रेंट वर्कर्स के लिए। अब यहाँ यदि मैं इंडिया का बात करूँ तो इंडिया देखो वोकेशनल एजुकेशन में आगे नहीं निकला, मगर डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर में इंडिया बहुत आगे निकल गया। अब इंडिया वोकेशनल एजुकेशन में क्यों नहीं निकला, वही आईटीआई सब, क्योंकि सोसाइटी आईटीआई को आगे बढ़ने नहीं देती है, क्योंकि बहुत ही गंदा नज़र से देखती है आईटीआई को, ए तुम आईटीआई कर रहा है, आईटीआई करते रह जाएगा, नेगेटिव है सोच आदमी का। तो सोसाइटी यदि कोई भी चीज़ को डाउनग्रेड करके देखे तो उसमें प्रोग्रेस करना बहुत मुश्किल है, जबकि वोकेशनल ट्रेनिंग सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है स्किल डेवलपमेंट के लिए। खाली पढ़ने से, बीटेक करने से, वो फालतू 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 चीज़ करने से कुछ नहीं होता है बच्चे लोग। बीटेक मत करो, वोकेशनल ट्रेनिंग करो, वो ज़्यादा बेटर है, आपके पास स्किल रहेगा। बात समझ में आ रहा है तुम लोग को? तो देखो वियतनाम ने कितना बढ़िया काम किया टेक्निकल एजुकेशन, टेक्निकल एजुकेशन में इंडिया भी ठीक है, not bad, मगर वोकेशनल एजुकेशन में हम बहुत पीछे चले गए, समझ गए ना। हाँ बांग्लादेश देखो, बांग्लादेश ने बहुत अच्छा काम किया, हम जानते हैं। एसडीआई पे अच्छा काम किया कि नहीं किया? हाँ मैटरनल मोर्टेलिटी पर काम किया कि नहीं किया बांग्लादेश ने? तो बांग्लादेश देखो मैटरनल डेथ सर्वेलेंस और पेरिनेटल डेथ सर्वेलेंस। पेरिनेटल मतलब क्या होता है? बर्थ से पहले बर्थ के बाद, दोनों के लिए शब्द यूज होता है, यानी कि बर्थ से पहले बर्थ के बाद, है ना। इसके लिए जो सर्वेलेंस सिस्टम है बहुत अच्छा है। कहने का मतलब जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है उसमें बहुत अच्छा बांग्लादेश ने कार्य किया है। आगे देखो, जहां तक सवाल है इंडिया का, तो इंडिया देखो बहुत सारे चीज़ में बहुत सारे कंट्रीज से आगे भी है। एग्जाम्पल देखो, इंडिया ने 85 पैरामीटर्स पे बहुत बेहतरीन काम किया है, बात समझे। हाँ, जबकि वियतनाम और चाइना देखो वो 84 और 79 में आता है, तो हम देखो हम 27 में आते हैं, यानी कि हम वियतनाम और चाइना से बेटर है बहुत सारे चीज़ में। अब बांग्लादेश तुम्हारा 78 इंडिकेटर्स में अच्छा किया है, देख रहे हो ना, हम 85 इंडिकेटर्स में अच्छा किए हैं, तो वियतनाम तुम्हारा 84 में किया है, चाइना तुम्हारा 79 में किया है, बांग्लादेश देखो 78 इंडिकेटर्स में अच्छा किया है, और श्रीलंका तुम्हारा 76 में किया है। तो उस सेंस से देखा जाए तो भारत बेटर है बहुत सारा चीज़ में। तो देखो some of the areas where India, यानी कि कुछ कुछ एरियाज ऐसा है जहाँ पे इंडिया बहुत पीछे है अभी भी स्टिल। नंबर वन, एग्रीकल्चर में इन्वेस्टमेंट उतना अच्छा नहीं है जितना होना चाहिए, है ना। Forward backward cold storage system ये आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए बताओ? थोड़ा मॉडर्नाइज करना पड़ेगा एग्रीकल्चर को, अभी भी हम बहुत पीछे हैं इस चीज़ में, समझ गए। नंबर वन, सुसाइड रेट देखो, पंद्रह साल से लेकर उनतीस साल तक जो लोग हैं हमारा, जो कि डेमोग्राफिक डिविडेंड में आएगा, इसका बहुत ज़्यादा ही सुसाइड हो रहा है। और एक तो जानते हो विद्यार्थी लोग का भी बहुत ज़्यादा सुसाइड हो रहा है, इट इज़ नॉट गुड.
वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट देखो कितना गंदा है, है ना, इंडिया में बहुत अच्छा नहीं है जो होना चाहिए, इसमें हम कमी हो गए। हाँ, हजार्डियस वेस्ट पे जो काम होना चाहिए वो नहीं हो पाया। Fiscal wage and social protection discipline, देखो अब वेज को लेके तो कितना दिन से चल रहा है कि इसके लिए एक वो बनना, लॉ बनना चाहिए, ऊपर में कोर्ट तो बन गया, लागू हुआ नहीं अभी तक। गिग वर्कर्स का बात था कि गिग वर्कर्स को भी प्रोटेक्शन मिलना चाहिए, अभी भी इंडिया बहुत पीछे चल रहा है उसमें। रिसर्च एंड डेवलपमेंट हर समय बताते हैं तुमको कि only 0.64 percentage of the GDP, इससे बढ़िया तो पहले थे, दस साल पहले थे हम लोग, तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में अभी भी बहुत पीछे हैं। बायोडाइवर्सिटी एंड इकोसिस्टम में जो एक्सपेंडिचर खर्च होना चाहिए उसमें बहुत कम है हम। लैंड डिग्रेडेशन देखो, इसरो का एटलास जारी हुआ था ना, उसमें हम लोग पता किए थे ना कि बाईस से लेकर चौबीस परसेंट जो लैंड है भारत का वो डिग्रेडेड हो गया है, यदि उसको बचाया नहीं जाए तो पूरा बर्बादी हो जाएगा आने वाले समय में, समझे। और हाँ, मैन्युफैक्चरिंग में इंप्लॉयमेंट होना, देखो अभी जस्ट रिपोर्ट आया था कुछ दिन पहले, उसमें बोले थे ना बारह परसेंट से इलेवन परसेंट हुआ था, है ना, घट गया था। अब मैन्युफैक्चरिंग में एक्चुअली बढ़ना चाहिए, सरकार शुरू से सो, सोच रहा है कि कम से कम पच्चीस प्रतिशत यदि मैन्युफैक्चरिंग से जीडीपी को कंट्रीब्यूट हो तो ज़्यादा बेटर रहता, मैं ये हो ना सका। तो ये भी एक प्रॉब्लम है। सर्विस कितना देखेगा यार, मैन्युफैक्चरिंग जब आगे बढ़ाओगे तभी एग्रीकल्चर और सर्विस के बीच में एक बहुत अच्छा नहीं, एक बहुत अच्छा आपको विकल्प नजर आएगा, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग में अनटैलेंट, जो टैलेंटेड नहीं है, पढ़े लिखे नहीं है, वो भी अच्छे से माइग्रेट हो सकता है, वहाँ पे काम कर सकता है। मगर दुर्भाग्य की बात है कि 1991 के बाद मैन्युफैक्चरिंग में जो जिस हिसाब से इंक्रीज होना चाहिए था वो इंक्रीज नहीं हो पाया। आगे देखो स्टूडेंट, तो ये समझ गए ना कहाँ का प्रॉब्लम है। हाँ, इंडिया का परफॉर्मेंस देखते हैं जहाँ पे बहुत बेहतर काम किया है। देखो अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी जो गोल नंबर सेवन है तुम्हारा सस्टेनेबल डेवलप, उसमें बहुत अच्छा काम किया नहीं स्टूडेंट। हाँ, उजाला योजना, स्वच्छ भारत मिशन, सब इलेक्ट्रिसिटी हर विलेज ही हमारा इलेक्ट्रि इलेक्ट्रीफाइड हो चुका है। उसके बाद देखो इंडस्ट्री इनोवेशन इंफ्रास्ट्रक्चर में मैं बोल चुका हूँ बहुत अच्छा काम हुआ है। गुड हेल्थ और वेलबींग में भी काम हुआ है अच्छे से। पॉवर्टी को निकाले कि नहीं निकाले? हाँ, 25 करोड़ लोग को हम निकाले हैं एज पर the NITI Aayog ये नौ साल में। तो, तो वही बोला, मगर यस हमारे पास डेटा होना चाहिए, वो 2011 और 12 का नहीं चलने वाला है। हमारे पास जितना डेटा होगा उतना बेहतरीन हम कैलकुलेट कर पाएंगे, ये भी बात है। तो देखो अभी भी जो बहुत पीछे हैं, जीरो हंगर में बहुत पीछे हैं हम लोग, यानी कि गोल नंबर टू में बहुत पीछे हैं। डिसेंट वर्क मिल नहीं रहा है। अब तुम बोल तो दिए कि महिला लोग का इंगेज हो गया 22 परसेंट से 37, 23 से लेकर 37 बोल दिए, 14 परसेंट ग्रोथ बता दिए, मगर डिसेंट जॉब कहाँ मिला उन्होंने? डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट ही है वहाँ पे, है ना, सेल्फ एम्प्लॉयड है तो वो नहीं चलने वाला है। और life on land, life on land का मतलब क्या है कि जो लैंड जो डिग्रेडेड हो रहा है, जो पॉल्यूटेड हो रहा है, एयर पोल्यूशन, वाटर पोल्यूशन, ठीक है, इसके वजह से खराब हो रहा है लैंड सब, वहाँ का लाइफ खराब हो रहा है, तो उसको ठीक करना है। तो ये सब goal number two, goal number eight, goal number fifteen में भी हम लोग बहुत पीछे चल रहे हैं। समझ में आया स्टूडेंट तुम लोग को? तो यहाँ पे भारत को काम करने की आवश्यकता है।
चलो आगे देखते हैं। 54 देखो, GS paper two international relation, important international institution, agency and forum, their structure and mandate. ये तुम्हारा हिंदू पेपर में आया था फिफ्थ फरवरी को। देखो मामला क्या है, ये जानते हो कि बहुत कुछ हुआ इजराइल और गाजा में, है ना। हम लोग बहुत दिन से ट्रैक कर रहे हैं इस न्यूज़ को, जो भी अपडेट आता है करंट अफेयर्स में पढ़ रहे हैं, एडिटोरियल्स में पढ़ रहे हैं। तो जानते हो कि साउथ अफ्रीका गया वहाँ पे बोलने के लिए, आईसीजे के पास क्लेम किया कि भाई जो इसराइल जो कर रहा है ये पूरा जेनोसाइड है और ये जेनेवा कन्वेंशन के अंदर आएगा। तत्व को देखा गया, परखा गया और पाया गया कि हाँ जो साउथ अफ्रीका जो क्लेम कर रहा है वो बेसलेस नहीं है, उसमें कुछ आधार है, क्योंकि इंटेंट इन लोगों का तो यही लग रहा है इसराइल का। तो इसलिए देखो यहाँ पे कुछ इंटरिम ऑर्डर दिया गया है। अब इंटरिम ऑर्डर क्यों? यदि इंटरिम ऑर्डर नहीं देगा तो बहुत कुछ हो जाएगा स्टूडेंट, अब फिर बाद में पछताने से क्या फ़ायदा, फिर जब इतने लोग मारे जाएंगे, हालांकि अभी तक बहुत सारे लोग मारे गए, यदि इस पे लगाम नहीं लगाया जाए तो और ज़्यादा डिजास्टर हो जाएगा। तो इसलिए इस तरह का इंटरिम ऑर्डर तुम्हारा आईसीजे ने दिया है, तो इसी को हम प्रोविजनल मेजर्स कहते हैं। देखो तो देखो जब आईसीजे तुम्हारा देख रहा था इजराइल और फलस्तीन का जो स्थिति है, तो इसने कमिट किया कि हाँ बात सही है, जेनोसाइड कर रहा है ये लोग, ठीक है, जेनोसाइड कर रहा है, इसलिए हम इंटरिम ऑर्डर दे रहे हैं कि चूँकि इसराइल भी parties to the Geneva convention है और जो भी पार्टीज है जेनेवा कन्वेंशन का उसको सबको फॉलो करना पड़ेगा वो चीज़, ठीक है ना। तो ये ऐसा नहीं कि फालतू का नहीं दिया, देखो इसलिए लिखा गया सेकंड में कि ICJ has rule it was plausible. Plausible का मतलब क्या कि देखने में ऐसा लगना, अभी प्रूफ नहीं मिला है कोई चीज़ का, क्योंकि अभी प्रूफ मिलने में बहुत साल लगेगा उसको तत्व को वेरीफाई करने में। मैं अभी प्लॉजिबल लग रहा है, क्या होता है प्लॉजिबल मतलब कि देखने में लग रहा है कि सच में ही इजराइल जेनोसाइड कर रहा है, उसको बोलते हैं लाइकली टू सीम, देखने में जो लग रहा है आपको। तो बोला है कि हाँ ये प्लॉसिबल लग रहा है कि हाँ इजराइल ने क्या किया है, जेनोसाइड किया है गाजा में। देखो कितने चीज़ बर्बाद हुए हैं। देखो आईसीजे ने कहा है कि ह्यूमैनिटेरियन सिचुएशन जो गाजा में बहुत ही खतरनाक है, कैटास्ट्रॉफिक है, लगभग पच्चीस हजार फलस्तीन लोग मारे गए हैं। तो ये बहुत गलत काम किया है, ये पूरा जेनोवा कन्वेंशन के अंदर आएगा, ये जेनोसाइड है, ठीक है। तो देखो तो प्रोविजनल मेजर्स क्या क्या दिया गया है, तो आईसीजे ने कहा है, देखो पहले तो ये समझ समझना पड़ेगा कि आईसीजे का ज्यूरिसडिक्शन क्या है, आईसीजे कैसे काम करता है। तो आईसीजे का काम यह है कि उसका जो डोमेन में आएगा within the purview of convention आएगा उसी को कर सकता है। कहने का मतलब है कि जो जेनेवा कन्वेंशन में कोई उसका उल्लंघन हुआ तभी आईसीजे रोल प्ले कर सकता है अपना। तो नंबर वही बोला कि जो प्राइमी फेसी, जो प्राइमा फेसी जो जुरिस्डिक्शन है वो वही उसका जुरिस्डिक्शन वहीं तक आ सकता है जो तुम्हारा जेनेवा कन्वेंशन में दिया गया। और ये जो मामला है तो जेनेवा कन्वेंशन के अंदर बैठेगा, इसलिए यहाँ पे आईसीजे एक्टिव हो रहा है, नंबर वन।
हाँ, एप्लीकेंट का जो रिक्वेस्ट है, साउथ अफ्रीका का जो रिक्वेस्ट है, और जो बोला जा रहा है कि क्या चीज़ प्रोटेक्शन होना चाहिए, तो उसके बीच में भी तुम्हारा लिंक है, यानी कि साउथ अफ्रीका सही मामला लेके आ रहा है, वो सही मामला को जेनोसाइड बोल रहा है, वो सही चीज़ को जेनेवा कन्वेंशन में लेके आ रहा है, समझे? हाँ, तो ये बोले ना प्लॉसिबल, वही सिमली लाइकली ट्रू और एबल टू बिलीव, यानी कि आपको लग रहा है कि हाँ ऐसा ही हो रहा है, प्रूव नहीं है, मतलब लग रहा है कि हाँ सही किया है। क्या सही किया है? इसराइल ने जो किया है काम, वो सच में ही उसने जेनोसाइड वाला काम किया है, इसलिए प्लॉजिबल है वो। देखो तो अब देखो इसलिए क्यों दे रहा है ये तुम्हारा इंटरिम ऑर्डर क्यों दे रहा है? इंटरिम ऑर्डर इसलिए दे रहा है कि यदि नहीं देगा तो इरेपेबल हो जाएगा ये, इसका मतलब इतने लोग मर जाएँगे और बाद में डिसीजन आएगा तो क्या काम का वो डिसीजन, तब तक तो लोग मारे जाएँगे उतना ज़्यादा, इसलिए अभी डिसीजन देना पड़ रहा है, समझे, ताकि ताकि तुम्हारा ये लोग थोड़ा स्टॉप करे। तो जो भी कंडीशंस है, ठीक है, सब सेटिस्फाइड है ये बताने के लिए कि सच में ही इसराइल जो काम कर रहा है वो जेनोसाइड वाला काम कर रहा है, इसलिए आईसीजे हरकत में आया और इंटरिम ऑर्डर सुनाया है और बोला है उसको कि भाई बंद करो तुम, तुम्हारा जो तरीका है वो गलत है। अब देखेंगे इसमें कौन सा कौन सा तरीका को लेके इसने बोला है कि ये जेनोसाइड इंटेंट है। तो आगे देखो आईसीजे, हाँ आईसीजे देखो इसका पूरा अधिकार है जुरिस्डिक्शन कि कोई भी तुम्हारा जेनो, जेनोसाइड कन्वेंशन के अंदर कोई भी डिस्प्यूट आएगा तो ये देख सकता है, नंबर वन, ठीक है, और बहुत इंपॉर्टेंट है। आईसीजे का जुरिस्डिक्शन पूरा जेनो, जेनोसाइड कन्वेंशन तक ही लिमिटेड है, नंबर टू। नंबर थ्री क्या लिखा गया, देखो क्राइम या क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी हो तो वो आईसीजे के अंदर नहीं पहुंचता है, समझे, उसके अंदर आईसीजे के अंदर वो जुरिस्डिक्शन नहीं है। क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी बताए थे, जैसे सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था, तो जब क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी हो वो आईसीजे नहीं देखता, वो उसके जुरिस्डिक्शन के अंदर नहीं आता है। चौथा नंबर देखो, इसने कहा है कि साउथ अफ्रीका जो स्टैंड लिया वो सही लिया है, क्योंकि सभी साउथ अफ्रीका हो इसराइल हो सभी जेनोसाइड कन्वेंशन के मेंबर हैं, तो कहीं तो इसलिए सभी कंट्री को पूरा वो है, मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि प्रिवेंशन करना, इस तरह का गलत चीज़ को रोकना, और साउथ अफ्रीका ने सही काम किया है। और आईसीजे ने ये बोला कि फलस्तीन सही बात है, वो एक डिस्टिंक्ट नेशनल है, एक अलग एथनिक है, रेशियल है, रिलीजियस ग्रुप है, यदि उस खाली फलस्तीनियन को ही मारा जा रहा है तो ये जेनोसाइड है, क्योंकि मुस्लिम है, वो अलग मुस्लिम है, उसका संप्रदाय। बात समझ रहे हो, कोई भी एथनिक हो सकता है, कोई भी रिलीजियस हो सकता है, कोई भी नेशनल हो सकता है। तो देखो सब पॉइंट बैठता है कि नहीं बैठता है, इसलिए जेनोसाइड है। और दूसरी बात देखो यहाँ पे तो आईसीजे ने पाया है कि अक्टूबर सात दो हज़ार तेईस से देखो बहुत बड़ा इवेंट हुआ, मैसिव डेथ हुआ लोगों का, बहुत डिस्ट्रक्शन हुआ गाजा में। और दूसरी बात है कि वहाँ का जो डिफेंस मिनिस्टर है उसने कुछ बयान दिया था, उसने बयान दिया था कि गाजा को कंप्लीट सीज कर दो, कैप्चर कर लो, ना वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी होना चाहिए, ना कोई फूड होना चाहिए और ना कोई वहाँ पे फ्यूल होना चाहिए। इसका मतलब क्या है, जेनोसाइड है ये।
जेनोसाइड है इसका मतलब, ठीक से समझोगे तो कोई फ्यूल नहीं होना चाहिए, कोई खाना नहीं, खाना नहीं होगा तो आदमी मरेगा नहीं। हाँ, तो जो डिफेंस मिनिस्टर का बयान था वो साफ साफ चीख के बोल रहा है कि वो जेनोसाइड ही करना चाहता है। तो इसलिए कभी भी कोई पॉलिटिकल लीडर कोई बयान देता है तो उस बयान का भी वहाँ पे मतलब निकाला जाता है विद्यार्थी, वही मतलब निकाला जा रहा है। तो इसलिए कोर्ट ने यह पाया कि साउथ अफ्रीका का जो क्लेम है वो एकदम सही है और इसलिए ये जेनोसाइड कन्वेंशन के अंदर ये चीज़ आएगा और लग रहा है कि ये सच में ही जेनोसाइड कन्वेंशन का उल्लंघन कर रहा है। कौन? इजराइल। आगे देखो तो हाउएवर आईसीजे, देखो अब प्रॉब्लम ये है कि आईसीजे ने कहीं भी सीज फायर का कोई बात ही नहीं किया, सीज फायर का बात नहीं किया वो। जैसे यूक्रेन और रसिया का जो बात हुआ था देखो, तो सेम यहाँ पे भी सेम ही वही चीज़ हुआ है कि मतलब कोई सीज फायर का कोई बात ही नहीं किया, बंद कर दो युद्ध, दोनों में संधि कर लो, तो ये बात तो नहीं किया वहाँ पे। यहाँ पे देखो क्या बोला गया, the measures require Israel and its military, उसको बोला है कि आप और आपके मिलिट्री को वो हर मेजर्स लेने चाहिए जिससे जेनोवा कन्वेंशन वायलेट ना हो, यानी कि ठहर जाओ, ऐसा काम मत करो, समझे, जिससे जेनोसाइड कमिट ना हो। और चीज़ क्या है कि जो भी लोग मर रहे हैं, जो भी लोग आपदा में हैं, वहाँ पे ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस पहुँचने दीजिए, ठीक है, गाजा में ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस होना चाहिए। दूसरा क्या है कि जो भी इंपॉर्टेंट एविडेंस है, क्योंकि अभी तो ये इंटरिम ऑर्डर आया है, अभी तो दो तीन साल लगेगा फाइनल ऑर्डर आने में, तो जो भी इंपॉर्टेंट एविडेंस है उसको मिटाने का प्रयास ना करे इसराइल। और थर्ड नंबर क्या है कि एक महीना के अंदर आप बताओ कि आपने क्या क्या मेजर्स लिया है जिसकी वजह से हम इस बात को मान के चले कि आपने जेनेवा कन्वेंशन को वायलेट नहीं किया है, आपने जेनोसाइड नहीं किया है, तो आप एक महीना के अंदर रिपोर्ट सबमिट करो, समझे। और आईसीजे का जो डिसीजन है वो बाइंडिंग है, जितने भी इसके मेंबर उसके ऊपर बाइंडिंग है। अब इसके बाद भी कुछ नहीं हुआ तो फिर बात जाएगा यूएनएससी के पास, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पास जाएगा। हम जानते हैं कि इतना गंदा स्ट्रक्चर है यूएनएससी का कि वहां पे ये जो यूनाइटेड स्टेट्स है वो वीटो लगा देगा फिर तो कहीं पे नहीं बाबू, लोग मरते रहेगा, वहां वीटो चलते रहेगा। इंटरनल पॉलिटिक्स है, क्योंकि जानते हो कि उसका बहुत अच्छा एलाई है इसराइल का, तो प्रॉब्लम ये है फंस जाएगा वहां पे। तो आगे भी, भी देखोगे कि कोई बहुत बड़ा, ये बहुत बड़ा कयामत नहीं पहुंचाने वाला है। बट ठीक है, ऊपर से फटकार तो मिला है, बट देखते हैं इजराइल कितना शांत होता है। That's it, completed.